हेलो फ्रेंड्स आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बोली होली वल्ड पर और आज इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक बेर तैलेंटर और पॉपलर एक्टर मनिश वाडवा के बारे में तो कैसे रहे दोस्तों मनिश वाडवा की ल लाइन एर्स के हो चुकी हैं अगर बात करें दोस्तों इनकी नेशनल्टी की तो नेशनल्टी से ये एक इंडियन है और रिलीजन से दोस्तों ये एक हिंदू है चलिए दोस्तों बात करते हैं इनकी एजुकेशन के बारे में इन्होंने अपनी स्कोलिंग के दोस्तों शिश अगर बात करें दोस्तों मनीश वाडबा की होबिस के बारे में तो इनकी होबिस अप प्लेंग क्रिकेट चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इनके कैरियर के बारे में दोस्तों ये 1988 से एक्टिंग कैरियर में है और इन्होंने अपने कैरियर के शुरुआत की थी याजे थेटर आटिस्ट और फिर उसके बाद दोस्तों इन्होंने फिल्मा में डेब्यू किया रावल फ्लम से साल 2001 में और अगर बात करें इनकी टीवी डेब्यू की तो इन्हों टीवी पर डेब्यू किया था शक्तिमान से लेकिन दोस्तों इनको सबसे ज़्यादा पॉपलर्टी दिलाए इनके चानाकिया के किरदार ने जो इन्होंने सीरिल चंदरकुप्त मोरियर में साल 2011 और 12 में निभाया था उसी सीरिल से दोस्तों इनको सबसे ज़्यादा पहचान मिली थी मनीश वाडवा को दोस्तों अपने कोलेज के दिनों से एक्टिंग में काफी रुजान था और कोलेज ड्रामा कॉम्पिटिशन में ये एक्सर पाटिस्पेट किया करते थे और इनको लगातर 5 बार बेस्ट एक्टर अवोर्ड भी दोस्तों कोलेज ड्रामा में मिल चुका है और 1992 में दोस्तों इनको M.I.M.E. कॉम्पिटिशन के लिए बेस्ट युनिवस्टि एक्टर का वोर्ड भी बिला था मनिश स्वाडवा के दोस्तों एक्टिंग केरियर के लिष्ट काफे लंबी है इसलिए इनके सबी सीरियल्स और मोविस के बारे में बात करना थोड़ा मुश्किल है लेकिन अगर दोस्तों फिलाल के बात करे तो या फिलाल सब टीवी के साथ उनके सीरियल'll गायब मोड ओन में काम कर रहे हैं जिनमें इनका किरदार अमल नंदा का तो ये थी दोस्तों एक बे टेलेंटिर और पोपुलर एक्टर मनीश वाडवा के बारे में एक चोटी सी लेश्टल बायग्रफी वीडियो अगर आप भी दोस्तों इनके फैनत वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें